नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9NEWS, मैं हूं आपके साथ नदीम अहमद। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। अयोग्यता को लेकर के स्पीकर द्वारा फैसला ना लेने पर सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को बड़ा फैसला सुनाया है। सुप्रीम कोर्ट ने मणिपुर के वन मंत्री और भाजपा विधायक t shyam kumar को मंत्री पद से बर्खास्त कर दिया है। उनके मणिपुर विधानसभा में भी घुसने पर रोक लगा दिया है। आपको बता दें कि सोमवार को कोर्ट के आदेश के बावजूद स्पीकर ने इस मामले पर चार सप्ताह के भीतर अयोग्यता पर कोई फैसला नहीं किया था। इस पर सुप्रीम कोर्ट ने नाराज होकर संविधान के अनुच्छेद 142 के तहत अपने विशेषाधिकार का इस्तेमाल किया है। कोर्ट ने कहा है कि मंत्री श्याम कुमार विधानसभा में प्रवेश नहीं करेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने, ने कुमार को अपने मंत्री पद से भी हटा दिया है। अब इस मामले पर अगली सुनवाई 28 मार्च को होगी। दरअसल बात यह है कि 21 जनवरी को उच्चतम न्यायालय में मणिपुर विधानसभा के अध्यक्ष से कहा था कि वह मणिपुर के वन मंत्री एवं भाजपा विधायक t shyam kumar को अयोग्य ठहराने की मांग करने वाली कांग्रेस की याचिका पर चार हफ्ते में फैसला ले। इसी दौरान अदालत ने अयोग्य ठहराने की मांग करने वाली याचिका को देखने के लिए एक स्वतंत्र प्रणाली बनाने का भी सुझाव दिया था। न्यायमूर्ति आर एफ नरीमन की अध्यक्षता वाली पीठ ने कांग्रेस विधायक फजलुर रहीम और के मेघचंद्र से कहा था कि भाजपा के मंत्री अयोग्यता की मांग करने वाली याचिका पर चार हफ्ते के भीतर फैसला नहीं ले पाते हैं तो वो फिर से सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं। भाजपा के मंत्री के मंत्री ने विधानसभा चुनाव कांग्रेस के टिकट पर जीता था, लेकिन बाद में वह भाजपा में शामिल हो गए थे और मंत्री बन गए। कोर्ट ने कहा कि संसद को इस पर पुनः विचार करना चाहिए कि अयोग्यता संबंधित याचिकाओं पर फैसला अध्यक्ष द्वारा लिया जाना चाहिए अथवा नहीं। कोर्ट ने विधानसभा अध्यक्ष की शक्तियों पर पुनः विचार करने का सुझाव देते हुए कहा कि ध्यान रखना आवश्यक है कि अध्यक्ष स्वयं किसी राजनीतिक दल से भी आते हैं। तो ये बड़ा बयान है सुप्रीम कोर्ट का कि ये ध्यान रखा जाना चाहिए कि अध्यक्ष भी किसी खास पार्टी से ताल्लुक रखते हैं। ये बयान इस बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि मध्य प्रदेश में सियासी घमासान भी विधानसभा अध्यक्ष के ही फैसले पर चल रहा है। अगर फ्लोर टेस्ट का फैसला सोमवार के दिन ही दे दिया गया होता तो शायद मध्य प्रदेश में भी अब तक निर्णय हो गया होता, लेकिन राज्यपाल और विधानसभा अध्यक्ष के बीच इस मतभेद को भी बड़ा स्तर पे देखा जा रहा है कि यही चीज वक्त हुआ था मणिपुर के अंदर, अब ये चीज मध्य प्रदेश में भी दोहराया जा रहा है। क्या होगा सुप्रीम कोर्ट का फैसला और ये सियासी ऊंट किस करवट बैठेगा, अभी इसका इंतजार किया जाना चाहिए।
आप देखते रहिए S P N nine news, देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप हमेशा जुड़े रहिए S P N nine news के साथ। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।